हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास 12 का ocm चैप्टर नंबर 4 business services. 20 से 24 मार्क के लिए आने वाला ये चैप्टर बहुत ही जबरदस्त और मजेदार है। हमारी इस सीरीज में हम लगातार इस चैप्टर के आईएमपी क्वेश्चन कवर करते जा रहे हैं, तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। दोस्तों आज का ये वीडियो बड़ा ही खास होने वाला है क्योंकि हम पिछले कुछ वीडियोस में बैंकिंग सर्विस को कवर कर चुके हैं और आज के वीडियो में अपन इंश्योरेंस इस बिजनेस सर्विस की शुरुआत करने जा रहे हैं। तो जरूर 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 पूरी सीरीज को यार लाइक और शेयर तो जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचाइएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि यार बैंकिंग सर्विसेज के वीडियो हमने ऑलरेडी क्रिएट कर दिए हैं। कुछ चार वीडियोस में हमने बैंकिंग सर्विस को कवर किया, जिसमें हमने फंक्शंस ऑफ कमर्शियल बैंक तक सारा आंसर जो है आईएमपी वाला कवर किया है। आज अपन शुरुआत करने जा रहे हैं इंश्योरेंस बिजनेस सर्विस की। जी हां, इंश्योरेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट बिजनेस सर्विस होती है क्योंकि यार हर बिजनेसमैन रिस्क तो लेता ही है और रिस्क थोड़ा बहुत भी कम हो जाए तो बिजनेसमैन के लिए बहुत अच्छा है। इंश्योरेंस सर्विस एक ऐसी सर्विस है जो यार फाइनेंशियल लॉस को कम करने में मदद करती है और रिस्क का कवर आपको देती है। चलिए डिटेल में इसी के बारे में आज के वीडियो में जानते हैं। जी हाँ, what is insurance exactly? तो it is a means of protection from financial loss. एक प्रकार का क्या है ये? Protection from financial loss. Protection from financial loss. कोई भी पूछे what is insurance, protection from financial loss. यहाँ एक ऐसा जरिया है जिसके जरिए फाइनेंशियल लॉस से आप बच सकते हैं। It is a form of risk management primarily used to hedge against the risk. Hedge against the risk बोले तो रिस्क से लड़ने के लिए, रिस्क से टक्कर लेने के लिए और रिस्क को कमती करने के लिए। यार कंटिंजेंट और जो अनसर्टन लॉस होता है ना, जो अचानक से आ जाता है, कोई ऐसी अनटुवर्ड घटना घट जाती है जिसका हमें अंदाजा ही नहीं था, ऐसी घटनाओं से आपको पार करने के लिए इंश्योरेंस होता है। दोस्तों कहीं ना कहीं insurance is a contract between insurer and insured, whereby the insurance, uh, uh, company, that is the insurer, agrees to compensate the insured against the loss. यानी जो कंपनी होती है, जो जिसका आप इंश्योरेंस ले रहे हैं ना, वो आपसे वादा करती है कि यार जब भी कुछ ऐसा होगा ना, हम तेरे साथ खड़े रहेंगे, जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी। जी हाँ दोस्तों, और इसीलिए the insured has to pay certain fixed amount, has to pay certain fixed amount EMI के रूप में, प्रीमियम के रूप में आपको पैसे भरने हैं time to time to the insurance company. LIC जैसी कंपनियां हैं, न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनियां, ऐसी अलग-अलग कंपनीज हैं इंडिया में। आज ढेर सारी इंश्योरेंस कंपनी हैं जो ये रिस्क कवर का काम करती हैं। तो चलिए एक एक करके आज समझते हैं कि यार इंश्योरेंस के प्रिंसिपल्स क्या हैं और क्या-क्या खास बातें हैं जो आपको इंश्योरेंस के बारे में पता होनी चाहिए। जी हाँ, बेसिक टर्म्स इन इंश्योरेंस। सबसे पहला तो यार एकदम कॉमन, एकदम बेसिक है, इंश्योर्ड। कौन होता है insured? The person who is protected against certain losses. वह व्यक्ति जो इंश्योरेंस लेता है, वह व्यक्ति जो रिस्क को कवर करने के लिए पॉलिसी खरीदता है ना, उसे इंश्योर्ड कहते हैं। यार उसी को प्रोटेक्शन मिलता है। Insured is known as assured in case of life insurance contract. He is the policy holder, he is the policy holder, he is the policy holder. बात करें आगे दोस्तों तो अगला पॉइंट है इंश्योरर। ये कंपनी है ना छोटू, the firm और person who agrees to compensate, the firm और person who agrees to compensate the insured against losses for consideration. Insurer is known as assurer in case of life insurance contracts because he is bound to get the sum assured. यानी कहीं ना कहीं इंश्योरर वो है जो यार कुछ ना कुछ पॉलिसी के बदले में देने वाला है, will get sum assured on the death of the policy holder. जी हाँ, तो भैया कहीं ना कहीं इंश्योरर यानी कंपनी आप समझ लीजिए, फर्म आप समझ लीजिए, वो पर्सन समझ लीजिए जो इंश्योरेंस दे रहा है, और इंश्योर्ड वो है जो इंश्योरेंस ले रहा है। बात करें अगले टर्म की तो यहां पर है प्रीमियम। हम्म, भरना तो पड़ेगा, कुछ पाना है तो कुछ देना भी पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, इंश्योरेंस जब आप पॉलिसी लेते हैं तो पॉलिसी लेते वक्त आप अग्री करते हैं कि आप प्रीमियम भरेंगे, और ये प्रीमियम ईएमआई के रूप में, हफ्तों के रूप में आप देते रहते हैं। The consideration यानी ईएमआईज या आपका payments for which the insurer agrees to insure the insured, it is paid by the insured to the insurer. कई केसेस में ये लमसम पेमेंट में किया जाता है, कई पॉलिसीज के अंदर ये थोड़ा-थोड़ा करके भरा जाता है, कुछ पीरियड ऑफ टाइम डिसाइड होता है दोनों के बीच में, दोनों पार्टीज अग्री करती हैं और फिर ये प्रीमियम जो है वो शुरू हो जाता है। बात करें दोस्तों पॉलिसी की तो यार जो कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, the contract between the insured and insurer is called as the policy. Simple words हैं, पहले ये समझ लेते हैं फिर आंसर पे जाते हैं। क्लेम की बात करें तो ये शब्द भी आपको पता होना चाहिए, it is demand. Claim बोले तो demand made by the insured to the insurer to compensate for the loss occurred due to mishap. बोले तो क्या कि हमने पॉलिसी ले ली थी, हमने पॉलिसी ले ली थी रिस्क कवर करने के लिए, हम रेगुलर प्रीमियम भर रहे थे और फाइनली वो दिन आ गया जिसका किसी को इंतजार नहीं था। एक ऐसी घटना घट गई, मतलब आग लग गई गोडाउन में, सारा सामान जो है जल के राख हो गया। अब हम बोलेंगे अरे हाँ इंश्योरेंस तो लिया था, इंश्योरेंस लिया था तो हम क्लेम करेंगे कि भैया देख अब वो दिन आ गया है, आपको रिस्क का कवर देना पड़ेगा, प्रोटेक्शन देना पड़ेगा, आपने तो रिस्क उठाया था, हमारे को मदद करने वाले थे। तो वो होता है क्लेम, जो कि जो इंश्योर्ड होता है ना वो करता है कि यार डिमांड करता है कि मेरे को अब पैसा दो, थोड़ा कंपेंसेशन दो, मेरा बहुत नुकसान हो गया है। तो दोस्तों इसी को क्लेम कहते हैं। बात करें प्रपोजल की तो ये आखिरी शब्द यहां पर आपको समझना है, it is written request. क्या है ये? Written request by the insured to insurance company to issue an insurance policy. यानी जो हमारा इंश्योर्ड होता है ना, वो कंपनी को बोलता है कि भाई मेरे को पॉलिसी दो लिखित में। सब्जेक्ट मैटर, ये एक और शब्द है, it refers to subject और एंटिटी which is insured, जैसे लाइफ, प्रॉपर्टी, कार्गो, शिप। ज्या वस्तूचा आपण इन्शुरन्स काढतो आहे, ज्या वस्तूचा आपण इन्शुरन्स किंवा लाईफचा आपण इन्शुरन्स काढतोय, तर ती लाईफ किंवा ती वस्तू किंवा कार्गो किंवा शिप, त्यांना आपण म्हणतो सब्जेक्ट मैटर। जिस चीज का इंश्योरेंस आप ले रहे हैं ना, उसे सब्जेक्ट मैटर कहते हैं, which is insured against the policy which is taken. तो ये कुछ टर्म्स थे, बेसिक टर्म्स जो इंश्योरेंस में आपको पता होने चाहिए। चलिए अब मुख्य आंसर पे आते हैं जो कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, principles of insurance. Principles of insurance, principles बोले तो उफ तुम्हारे उसूल तुम्हारे आदर्श, आहा उफ तुम्हारे उसूल तुम्हारे आदर्श। आंसर का नाम म्यूजिक। क्या है आंसर का नाम? म्यूजिक। जी हां दोस्तों, क्वेश्चन का नाम है principles of insurance, आंसर का नाम म्यूजिक। कुल मिलाकर के सात पॉइंट का ये आंसर। डिटेल में आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। म्यूजिक इस शॉर्ट कोड के माध्यम से पहला पॉइंट है principle of mitigation of loss, दूसरा है प्रिंसिपल ऑफ you से अटमोस्ट गुड फेथ, एस से सब्रोगेशन का प्रिंसिपल है, आई से दो हैं इंडेमनिटी और इंश्योरेबल इंटरेस्ट, सी से भी दो हैं कंट्रीब्यूशन और कॉजा प्रॉक्सिमा। तो कुल मिलाकर के सात पॉइंट्स हैं, सात उसूल, सात आदर्श, सात principles of insurance. आंसर का नाम म्यूजिक, आंसर का नाम म्यूजिक, आंसर का नाम म्यूजिक। आपके सामने चलिए एक एक करके सभी पॉइंट्स को कवर कर लेते हैं। जी हां, सबसे पहले पॉइंट की यहां पर बात करूं दोस्तों, दिखने में बड़ा है लेकिन काफी आसान, मिटिगेशन ऑफ लॉस। क्या बोलती पब्लिक? Mitigation of loss. जी हां दोस्तों, मिटिगेशन ऑफ लॉस। आपने इंश्योरेंस ले लिया तो ये नहीं कि बस आप बैठे रहेंगे हाथ पे हाथ धरे। आपके सामने आपके गोडाउन में आग लग रही, गुड्स जल रहे हैं, आप बैठे हैं, क्यों? अरे इंश्योरेंस लिया है ना, जलने दो। अरे ऐसा नहीं होता मेरी जान। याद रखिए दोस्तों, अगर नुकसान हो भी रहा है तो वह आप ही का हो रहा है और आपको हमेशा कोशिश करनी है कम से कम नुकसान हो। यही है मिटिगेशन ऑफ लॉस। एग्जाम्पल के जरिए बड़े आसानी से आप समझ जाएंगे दोस्तों। For example, a house of Mister Jayant is on fire due to electric short circuit. आग लगी है घर में। In this case Mister Jayant can not remain passive, ऐसे ही नहीं बैठे रह सकते, and must try his best to save his house from fire. उसे बेस्ट कोशिश करनी है, फायर ब्रिगेड बुलाना है, पानी डालना है, कैसे भी करके आग को रोकने की कोशिश करना है। Mister Jayant must be active and can not watch his house burn just because house is insured. Just because house is insured. यार तुमने इंश्योरेंस ले लिया तुम्हारा काम हो गया, ऐसा नहीं है बस।
आपको भी कोशिश करनी है। इसी को कहते हैं मिटिगेशन ऑफ लॉस। मिटिगेशन शब्द का मीनिंग यही है, you have to be active if any mishap is happening. Insured must always try to minimise the loss. क्या? Minimise the loss. उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ म्यूजिक के अंदर पहला पॉइंट एम से आप समझ गए होंगे, बड़ा ही आसान सा। एम से मिटिगेशन ऑफ लॉस। अपन क्या पढ़ रहे हैं? Principles of insurance. आंसर का नाम म्यूजिक। एम से मिटिगेशन ऑफ लॉस, एम से मिटिगेशन ऑफ लॉस। उम्मीद करता हूं पहला पॉइंट आपको समझा होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। एग्जाम्पल से पढ़िएगा, बड़ा आसान हो जाएगा। कई लोग मुझको पूछते हैं सर एग्जाम्पल नहीं लिखा तो चलेगा क्या? मैं बोलता हूं एग्जाम्पल तो पहला लिख, एग्जाम्पल से तू और अच्छे से प्रेजेंट कर पाएगा। एग्जाम्पल लिखना ही है यार, जरा भी फेकोलॉजी ठोकोलॉजी पे डिपेंड मत रहना, वो तो निकलती ही है अपने आप एग्जाम के टाइम पे। लेकिन अगर आपको कंटेंट अच्छा डालना है ना, एग्जाम्पल जरूर लिखना। अटमोस्ट गुड फेथ की बात करते हैं, यू से आता है अटमोस्ट गुड फेथ, भरोसा। ये सोनू तुला माझ्यावर भरोसा नहीं का? याद रखिए दोस्तों, भरोसा बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है अपने जैसे देश में, खास तौर पर इंश्योरेंस के मामले में। यार दोनों पार्टीज को एक दूसरे पे भरोसा रखना है, एक दूसरे से ट्रांसपेरेंट रहना है। जो इंश्योरेंस ले रहा है उसे भी सारी बातें कच्चा चिट्ठा सब कुछ बता देना है कंपनी को अपने बारे में, और जो इंश्योरेंस कंपनी है ना उसे भी कोई झोल झपाटा कोई छुपाना नहीं है अपनी पॉलिसीज, टर्म्स और कंडीशंस के बारे में। आपने कई बार एड में देखा होगा, एड में बड़ा फास्ट फास्ट बोल देते हैं दिस पॉलिसी टर्म्स एंड ट्रेड। अरे भाई समझ में नहीं आया, आराम से बोलो। अटमोस्ट गुड फेथ यही चीज है, वो समझाता है कि यार दोनों पार्टीज को एक दूसरे से ट्रांसपेरेंट रहना है, कुछ भी छुपाना नहीं है। अगर आप लाइफ इंश्योरेंस ले रहे हैं, आपको कुछ बीमारी है, आप बता नहीं रहे हैं, आप गलत कर रहे हैं, आपको क्लेम नहीं देगी कंपनी। आप कंपनी है, आप, अ, किसी को इंश्योरेंस पॉलिसी बेच रहे हैं तो यार आपको भी आपके टर्म्स एंड कंडीशंस क्लियर बताने हैं कि यार कौन सी कौन सी बीमारियां इस पॉलिसी में कवर्ड हैं। आदमी बीमार हुआ, हॉस्पिटल में लेटा हुआ, और फिर ये लोग बोलते हैं नहीं नहीं ये वाला तो कवर नहीं था, ये वाला तो पॉलिसी में नहीं है भाई, इसका आपको खुद ही पैसा देना पड़ेगा, कंपनी नहीं देगी। भाई ये तो मेरे को मालूम ही नहीं था, मैं प्रीमियम भर रहा था। Somewhere और the other you have to understand my dear student, utmost good faith का मतलब क्या होता है? In all types of insurance contract both the parties must have utmost good faith toward each other. एक दूसरे के प्रति बहुत अच्छा फेथ होना चाहिए। जैसे ही यहां पर एग्जांपल में आप देख रहे हैं, एग्जांपल में mister Shantanu has not provided information regarding his heart surgery. Shantanu भाई साहब ने क्या किया, इंश्योरेंस लिया लेकिन अपनी हार्ट सर्जरी के बारे में बताया नहीं, बताया ही नहीं पॉलिसी लेने के समय। आफ्टर his death, अब वो टपक गए बेचारे, चल दिए। Insurance company comes to know about this fact. Insurance company को पता चला अच्छा पहले से प्रॉब्लम था, अभी टपका, पैसा चाहिए इसको। तो as mister Shantanu has not provided, has not provided correct and complete information at the time of taking policy, Insurance company can refuse to give compensation to his family. मना कर सकती है कंपनी। क्यों? क्योंकि प्रिंसिपल, उसूल क्या है इंश्योरेंस का, तुम्हाला करेक्ट आणि कंप्लीट, काय करेक्ट आणि कंप्लीट, काय करेक्ट आणि कंप्लीट, काय करेक्ट आणि कंप्लीट इंफॉर्मेशन द्यावंच लागेल। दोनों को ही clear, complete and correct information, अच्छे से इंफॉर्मेशन सारा एक दूसरे को बताना है। ये शब्द अंडरलाइन कर देना, मार्क कर देना, लिखने में काम आएगा। क्लियरली इंफॉर्मेशन बता दो, दोनों को एक दूसरे को बताना ही है। करेक्ट इंफॉर्मेशन बताओ और कंप्लीट इंफॉर्मेशन बताओ, आधा अधूरा नहीं, कुछ छुपाना नहीं है। यही है अटमोस्ट गुड फेथ। उम्मीद करता हूं दोस्तों म्यूजिक के एम और यू आपको समझ में आ गया। Mitigation of loss, you से अटमोस्ट गुड फेथ। चलिए बढ़ते हैं आगे। म्यूजिक के अंदर अगला पॉइंट है से सब्रोगेशन। क्या है बॉस? सब्रोगेशन। जी हाँ दोस्तों, यहां पर है ना भाई एकदम सिंपल मामला है। यहां पर है ना राइट ऑफ ओनरशिप के बारे में बात होती है। सब्रोगेशन का मतलब ही है, कहीं ना कहीं आपको समझना है कि यार as per this principle after the insured is compensated for the loss due to damage, एक बार भरपाई नुकसान की कर दी कंपनी ने, उसके बाद मालिकाना हक आपका नहीं, वो सबरोगेट हो चुका है, दूसरे को जा चुका है। कैसे मैं समझाता हूं, एग्जाम्पल बड़ा ही प्यारा है, आपको एग्जाम्पल से ही समझ में आ जाएगा। मिस्टर ए जो था ना, उसकी एक बाइक थी, टू व्हीलर थी उसकी, चोरी हो गई बेचारे की गाड़ी, it was stolen. जैसे ही चोरी हुई इसने क्या किया, इसने पुलिस कंप्लेंट कर दिया, पुलिस कंप्लेंट किया। Subsequently mister A filed a complaint in local police. अब क्या हुआ, पुलिस ने इसको ढूंढना चालू किया, सब कुछ हुआ, मगजमारी चालू है, पुलिस ढूंढ रही है, अब तक कुछ अता पता नहीं है। लेकिन हमारे ए भाई साहब ने क्या किया, ए भाई साहब ने क्या किया, कंपनी को इंश्योरेंस भी लिया था गाड़ी का, तो क्लेम कर डाला। और अब क्या हुआ, कंपनी ने जो था कंपेंसेट कर दिया fully to mister A for the loss of vehicle. Mister A को क्या मिला, इंश्योरेंस का पैसा मिल गया। बात बहुत सिंपल है, याद रखना। चोरी हुई गाड़ी, पुलिस कंप्लेंट हुई और फिर इंश्योरेंस क्लेम किया, इंश्योरेंस मिल गया। लेकिन अब क्या होता है, later on stolen vehicle was recovered by police. अब भैया मिस्टर ए गाड़ी लेने आएगी तो कंपनी क्या गाड़ी दे देगी? नहीं देगी ना। कंपनी बोलेगी अबे तेरे को तेरा हम लोग ने क्लेम दे दिया, पैसा दे दिया, अब तेरी गाड़ी पे कोई मालिकाना हक नहीं है, गाड़ी अब कंपनी की हो गई, इंश्योरेंस कंपनी का। वही बात है सब्रोगेशन की। In this situation the owner of the vehicle does not have any claim over the vehicle as he has already subrogated. Already उसे पूरा अपना क्लेम मिल चुका है, that is transferred the ownership, that is transferred the ownership rights of the vehicle to the company. तो इस प्रकार दोस्तों यही होता है सब्रोगेशन। सब्रोगेशन मतलब ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। एक बार आपका क्लेम जो है वो चुका दिया गया तो उसके बाद आपका कोई मालिकाना हक वहां पर नहीं बचता है। म्यूजिक के अंदर एस से principle of subrogation. उम्मीद करता हूं कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं आगे दोस्तों। आई से आसान सा और बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है इंडेमनिटी।
इंडेमनिटी का मतलब होता है गारंटी और assurance. To put the insured in same financial position immediately prior to the happening of an uncertain event. बहुत सिंपल बात है दोस्तों। इंडेमनिटी का मतलब क्या होता है कि भाई हम कंपनी के तौर पर एक वादा कर रहे हैं कि यार नुकसान होने के बाद इमीडिएटली हम आपको कंपेंसेशन देंगे जिससे आप वापस अपनी पहली वाली पोजीशन पे आ जाएंगे। दोस्तों एग्जांपल बढ़िया है, if property is insured, if property is insured for rupees 2 lakhs and if the loss by fire is 1 lakh then the insured can claim compensation for 1 lakh only. यानी यार इंश्योरेंस का जो क्लेम है वो पूरा आपको मिल जाएगा। अगर आपको नुकसान हुआ है लॉस बाय फायर 1 लाख का और आपने 2 लाख का इंश्योरेंस लिया है तो आपको 1 लाख रुपए जो भरपाई है वो पूरी तरह से कंपनी दे देती है। तो यहां पर इंडेमनिटी का मतलब यही है कि यार हम गारंटी देते हैं, हम अश्योरेंस देते हैं, आपका रिस्क कवर कर लेंगे। और ये जो है ना ये लाइफ इंश्योरेंस पे एप्लीकेबल नहीं है, ये याद रखना, मार्क कर लेना। To life insurance as loss of life can never be measured. तो यार कहीं ना कहीं फायर, अ, वाला नुकसान हुआ है, आग वाग लगी है, चोरी हो गई है, कोई एक्सीडेंट हुआ है, तो ऐसे में आपको वापस से सेम पोजीशन पे ला सकती है कंपनी पैसे देकर, मॉनिटरी आपको फायदा पहुंचाकर आपका रिस्क कवर किया जा सकता है। लेकिन आप ही टपक गए तो आपको थोड़ी यमराज से वापस ला सकते हैं, नहीं ला सकते ना। तो समवेयर और the other indemnity का जो प्रिंसिपल है ये लाइफ इंश्योरेंस पे एप्लीकेबल नहीं है, बाकी सब इंश्योरेंस पे ये एप्लीकेबल होता है। तो इंडेमनिटी बोले तो गारंटी, इंडेमनिटी बोले तो गारंटी। एक एक करके समझिए boss. Mitigation of loss, active रहिए, पैसिव मत रहिए, लॉस को कम करने की, मिनिमाइज करने की कोशिश कीजिए। यू से अटमोस्ट गुड फेथ, एक दूसरे को सब कुछ बता दीजिए, कंप्लीट, क्लियर और एकदम करेक्ट इंफॉर्मेशन। इसके अलावा एस से हमने पढ़ा subrogation, transfer of ownership, I से अभी अभी पढ़ा इंडेमनिटी बोले तो गारंटी। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। Answer music, principle of insurance. बढ़ते हैं आगे। आई से दोस्तों अगला पॉइंट आता है इंश्योरेबल इंटरेस्ट। इंश्योरेंस का प्रिंसिपल बोलता है ऐसी चीज का इंश्योरेंस, अ, इंश्योरेंस लो जहां पर कोई ना कोई फाइनेंशियल इंटरेस्ट हो, मींस इन the subject matter. ऐसी चीज होनी चाहिए ना सब्जेक्ट मैटर जहां पर दोस्तों, अ, यार इंश्योरेंस का नुकसान, मतलब जो इंश्योरेंस लेने वाला व्यक्ति है ना उसको सब्जेक्ट मैटर से फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है ना तभी काम आपको मिलता है इंश्योरेंस का यार, वरना क्या फायदा। Insurable interest is applicable to all insurance. It is said to have insurable interest in subject matter when the existence, ये लाइन बहुत कीमती है, जरा समझना इसको, when the existence of that subject matter puts the insured in financial benefit, वो चीज के होने की वजह से आपको कोई फायदा होता है और ना होने की वजह से आपको नुकसान होता है ना, तो उसी को इंश्योरेबल इंटरेस्ट बोलते हैं। एग्जाम्पल देखना समझेगा boss. For example a person has insurable interest in his own life, तो उसकी लाइफ उसके लिए इंश्योरेबल इंटरेस्ट है।
है ना, या उसकी प्रॉपर्टी, तो प्रॉपर्टी उसके लिए इंश्योरेबल इंटरेस्ट। दूसरा, अब businessman has insurable interest in goods, तो गुड्स का इंश्योरेंस निकालेगा क्योंकि गुड्स के होने ना होने से उसको फर्क पड़ता है। He deals and, uh, the property of his business. In life insurance, the insurable interest refers to life insured. Insurable interest must exist at the time of taking life insurance. Insurable interest के बिना इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट ही खत्म होता है। इंश्योरेबल इंटरेस्ट मतलब वो सब्जेक्ट मैटर जिसके होने और ना होने से आपको फर्क है। उम्मीद करता हूं दोस्तों एक और आई आपको यहां पर समझा होगा। हम पढ़ रहे हैं music, that is principle of insurance. आखिरी पॉइंट, दो बचे हैं, दोनों सी से ही हैं, बहुत ही प्यारे पॉइंट, सी से कंट्रीब्यूशन, मजेदार पॉइंट है और वंस अगेन एग्जांपल से ज्यादा अच्छे से समझेगा, पर फिलहाल इंट्रो आपको देता हूं। This principle is applicable to all contracts of indemnity. सभी कॉन्ट्रैक्ट पर एप्लीकेबल है, जहां जहां इंडेमनिटी आती है लाइफ इंश्योरेंस करके। Under this principle the insured can claim compensation only to the extent of actual loss either from one insurer और फ्रॉम ऑल इंश्योरर। यहां पर है ना, और जितना आपने प्रीमियम वगैरह भरा है और जिस जिस जगह पर, जिस जिस जगह पर, कई लोग क्या करते हैं कि जब सब्जेक्ट मैटर का वैल्यू बहुत ज्यादा होता है ना, जैसे दो करोड़ का सामान पड़ा है, गुड्स दो करोड़ के, अब एक कंपनी से नहीं दो तीन कंपनी से पॉलिसी लेनी पड़ी, और ऐसे में दोस्तों जब नुकसान होता है तो दोनों कंपनी से आप जो है अपना रिस्क कवर लेते हैं, आपका भरपाई लेते हैं, और दोनों कंपनी जो है कंट्रीब्यूट करती हैं उसके हिसाब से जितना आपने उनको प्रीमियम दिया है। वो लोग दो करोड़ के हिसाब से नहीं देंगे, वो लोग किसके हिसाब से देंगे, आपने एक कंपनी से एक करोड़ की पॉलिसी ली, दूसरे से एक करोड़ की पॉलिसी, तो एक करोड़ वाला एक करोड़ के हिसाब से आपको भरपाई देगा और दूसरा एक करोड़ वाला भी उस एक करोड़ के हिसाब से भरपाई देगा। तो समवेयर और the other आपको समझना है कि जिस कंपनी से जितनी पॉलिसी उसका उतना कंट्रीब्यूशन। समझ में आ रहा है? यस, एक एग्जांपल देखते हैं और उसके बाद आप पूरा क्लियरली समझ जाएंगे। For example, Miss Saili insures her property of rupees two lakh fifty thousand with two insurers. दो कंपनी से उसने ढाई लाख की जो अपनी प्रॉपर्टी थी ना उसका इंश्योरेंस लिया। एक टी इंश्योरेंस कंपनी थी जिससे उसने एक लाख का इंश्योरेंस लिया, और एक आर इंश्योरेंस कंपनी थी, टी से कितने का लिया, एक लाख का, और आर से कितने का लिया, एक लाख पचास हजार का। तो इस तरह से उसने क्या किया, अपनी ढाई लाख की प्रॉपर्टी का दो जगह पे इंश्योरेंस लिया, एक से एक लाख का और बाकी का एक डेढ़ लाख का। समझे कि नहीं? If Miss Saili's property is destroyed, अब होता है घमासान, नुकसान हो जाता है, and the loss is worth rupees एक लाख बीस हजार। नुकसान कितने का हुआ, एक लाख बीस हजार का। अब देखना, दो both insurance companies will contribute towards actual loss that is एक लाख बीस हजार। तुमने उनसे जो, अ, हिसाब में पॉलिसी ली है ना, उसके हिसाब से वो लोग कंट्रीब्यूशन करेंगे, है ना। तो दस कंपनी टी जिससे टी से इन्होंने एक लाख का लिया था, है ना, तो वो एक लाख कितना है, टू फिफ्थ है, तो वो एक लाख बीस हजार जितने का नुकसान हुआ है ना उसका टू फिफ्थ वो लोग देंगे, that is अड़तालीस हजार। कितने का तूने पॉलिसी लिया था हमसे, टू फिफ्थ का, तो हम भी तेरे को नुकसान भरपाई टू फिफ्थ अमाउंट का देंगे, जितने का भी नुकसान हुआ है उसका टू फिफ्थ। सिमिलरली जो दूसरी कंपनी है R will pay seventy two thousand, that is three fifth, क्योंकि उससे तुमने लिया था जो प्रॉपर्टी का तुम्हारा जो इंश्योरेंस था डेढ़ लाख का, वो थ्री फिफ्थ था ऑफ द प्रॉपर्टी वैल्यू। तो बेसिकली कंट्रीब्यूशन मेरे से जितने की पॉलिसी उतने का मेरा कंट्रीब्यूशन, नो फटीली नो एक्स्ट्रा, सिंपल। आई से सॉरी सी से कंट्रीब्यूशन हमने यहां पर देख लिया। आखिरी पॉइंट की बात करें तो कॉजा प्रॉक्सिमा, कॉजा प्रॉक्सिमा बोले तो क्या, caused by more than one causes. नुकसान जो है ना, जब एक से ज्यादा नुकसान, जब एक से ज्यादा नुकसान, जब एक से ज्यादा घटनाओं से हुआ है, एक से ज्यादा रीजन से हुआ है, तो उसे कहते हैं कॉजा प्रॉक्सिमा। और ऐसे में the proximate cause of loss should be taken into consideration. जो अल्टीमेट होता है ना, जो अल्टीमेट नुकसान होता है, जो अल्टीमेट कॉज होता है नुकसान का, उसे ही कंसिडर किया जाता है। The property is insured against some causes and not against all causes. Simple है ना यार, मैंने फायर इंश्योरेंस लिया था लेकिन मेरा जहाज डूब के नुकसान हो गया, आग तो लगी नहीं, मैंने तो लिया था फायर इंश्योरेंस। तो ऐसे में आप जो रिस्क लेते हैं, जो रिस्क का कवर लेते हैं आप, उसी का आपको भरपाई मिलेगा। इंश्योरेंस पॉलिसी बोलेगी ना, इंश्योरेंस कंपनी बोलेगी यार तूने पॉलिसी तो आग लगने का लिया है ना, डूब गया जहाज, उसका हम लोग क्लेम नहीं दे सकते। तूने यार टीबी का इंश्योरेंस पॉलिसी लिया था, अब तेरे को दूसरा बीमारी हो गया है, उसका कवर हम लोग थोड़ी दे सकते हैं। समवेयर और दी अदर, ये एक प्रिंसिपल का कॉजा प्रॉक्सिमा का ही मीनिंग है। दोस्तों मैं आपको एग्जांपल देता हूं। अ हाउस, एक घर था, which was insured against risk of theft, चोरी के लिए उसका इंश्योरेंस किया गया था। अब चोरी हुई भी, मजा आ गया, चोरी भी हो गई। देखिए, there was a theft in the house and before leaving, चोर बोले आग लगा के जाते हैं ना यार, चोरी तो कर ही लिए ना, माचिस मार के निकल लेते हैं। तो कहीं ना कहीं चोरों ने, सालों ने क्या किया, there was a theft in the house and before leaving the house was set on fire by the thieves. अब जो इंश्योरेंस मांगेगा ना जब, तो इंश्योरेंस कंपनी बोलेगी भाई जो जला है उसका हमारा कोई लेन देन नहीं है, तो चोरी हुआ उसका हम लोग भरपाई देंगे, क्योंकि हमारे से तूने पॉलिसी चोरी के बदले में ली। रिस्क कवर जो है वो आपको अकॉर्डिंग टू द पॉलिसी मिलेगा। Now there are two causes of loss, theft and fire. The nearest cause of loss was fire, as the house was insured against theft and not by fire. The insured will not get any compensation from insurance company for loss by fire, but he will get the compensation for the property lost by theft. जो चोरी वोरी हुआ है ना उसकी भरपाई जरूर मिलेगी, क्योंकि इंश्योरेंस पॉलिसी उसी की थी। लेकिन जो दूसरा कॉज था जहां आग लगी उससे जो नुकसान हुआ उसकी कोई भरपाई नहीं मिलने वाली। इसी को बोलते हैं causa proxima, that is the proximate cause, और we can say जो कॉज था, जो इमीडिएट कॉज था, या हम कह सकते हैं the insured will not get compensation from the company for loss by fire. कहीं ना कहीं उम्मीद करता हूं ऐसे मल्टीपल केसेस में जो है नियरेस्ट कॉज को ही देखा जाता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहां पर आपको सातों प्रिंसिपल समझ में आ गए होंगे। क्वेश्चन का नाम है principles of insurance, famous question है, कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। आंसर का नाम म्यूजिक, आंसर का नाम म्यूजिक, आंसर का नाम म्यूजिक। आंसर समझ में आया तो जरूर कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक। प्यार चैनल पर बरकरार रखना आपके लिए हम लगातार वीडियोस लगातार वीडियोस बनाते रहेंगे और आपको सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। Please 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 do like, share and subscribe. दोस्तों यहां पर सात पॉइंट का एक और इंपॉर्टेंट आंसर हमने कंप्लीट किया। हम ऐसे ही वीडियोस लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे। सीरीज को जरूर फॉलो कीजिएगा। यहां ocm का चैप्टर नंबर चार हम पूरा कवर करने वाले हैं आईएमपी क्वेश्चंस, टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तो मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.